पहला सम दिया है हमको three x square plus five x minus seven. यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो three x square plus integration में फाइव एक्स माइनस integration में सेवन, इन सबको हम इंडिविजुअल लिख देंगे और इसका जो सिंपली integration होता है इसका होगा three into x cube upon three. Integration का एक रूल्स है, एक्स रेस टू अगर एन है तो उसमें एक ऐड करके वो वाला टर्म नीचे ले जाना है। यहाँ पे भी होगा five x square upon two और यहाँ पे होगा minus seven x plus c. अब यहाँ पे अगर कुछ कैंसिल होता है तो हम कैंसिल कर देंगे और हमारा फाइनल आंसर लिखेंगे x cube plus five x square upon two minus seven x plus c. एक एग्जाम्पल है I इक्वल टू ब्रैकेट में four x cube minus one upon x plus sine x minus e raise to x. अगर ये सम इंडिविजुअल दिए गए हो तो ये सभी का हम इंडिविजुअली integration करेंगे। माइनस integration में one upon x plus integration में साइन एक्स माइनस integration में e raise to x d x. अब क्या होगा, फोर एक्स क्यूब का होगा four x raise to four upon four minus one upon x का होगा लॉग मोड एक्स, यहाँ पे साइन एक्स का होगा माइनस कॉस एक्स और ई रेस टू एक्स का होगा ई रेस टू एक्स और बाद में लिखेंगे प्लस सी। यहाँ पे फोर और फोर दोनों कैंसिल हो जाएंगे तो हमारा फाइनलाइज आंसर इतना आएगा x raise to four minus log mod x minus cos x minus e raise to x plus c. एक और एग्जाम्पल है हमारे पास sec square x into cosec square x. इसे किस तरीके से सॉल्व करेंगे हम, I इक्वल टू यहाँ पे हम ये जो सेक्स स्क्वायर है उसको हम ऐसे लिख सकते हैं one upon cos square x. उसी तरह ये जो कोसेक है उसको हम लिख सकते हैं one upon sine square x और डी एक्स इक्वल टू, अब यहाँ पे जो वन है उसकी जगह हमको खुद को इतना ऐड करना है कि sine square x plus cos square x. ये वाला इक्वेशन है sine square x plus cos square x equal to होता है वन, और नीचे हम एज यूजुअल लिख देंगे cos square x into sine square x d x.
equal to, अब एक बार साइन स्क्वायर के नीचे पूरा ले जाते हैं टर्म, यानी कि साइन स्क्वायर एक्स के नीचे लिखेंगे cos square x into sine square x plus दूसरी बार ये जो कॉस स्क्वायर एक्स है उसके नीचे ले जाते हैं sine square x into cos square x d x. ये साइन साइन और ये कॉस कॉस कैंसिल हो जाएंगे, यहाँ पे बचेगा one upon cos square x plus यहाँ पे बचेगा one upon sine square x d x. अब one upon cos square x का क्या होता है, उसे हम लिख सकते हैं सेक्स स्क्वायर एक्स प्लस यहाँ पे लिख सकते हैं cosec square x d x. और अभी हमें पता है कि सेक्स स्क्वायर एक्स का integration क्या होता है, तो हम लिख सकते हैं टेन एक्स। और उसी तरह कोसेक स्क्वायर एक्स का क्या होता है, minus cot x plus c. ये होगा हमारा फाइनलाइज आंसर। एक और टर्म है हमारे पास वन माइनस थ्री एक्स का स्क्वायर अपॉन एक्स क्यूब। तो पहले तो हम ये वाला, ये जो ए माइनस बी का स्क्वायर है उसका आंसर होता है a square minus two a b plus b square. ये इक्वेशन की, का यूज करके हम इसे एक्सपांड करें तो यहाँ पे इतना होगा one minus six x plus nine x square और नीचे हो जाएगा एक्स क्यूब डी एक्स। अब ये जो एक्स क्यूब है उसको ये सभी टर्म्स के नीचे हम लिखेंगे one upon x cube minus six x upon x cube plus integration में nine x square upon x cube d x. अब ये जो एक्स है उसे हम integration में, अभी इसका इक्वेशन है नहीं हमारे पास वन अपॉन एक्स क्यूब का, तो हम इसको x raise to minus three लिखेंगे, माइनस यहाँ पे सिक्स कांस्टेंट है तो उसको बाहर निकाल देते हैं और यहाँ पे बचेगा x raise to minus two और लास्ट में नाइन कांस्टेंट है और ब्रैकेट में बचेगा one upon x d x. अब सिंपली एज यूजुअल हम integration करेंगे, यहाँ पे वन ऐड करेंगे तो होगा माइनस टू अपॉन यहाँ पे लिखेंगे माइनस टू माइनस सिक्स, यहाँ पे होगा x raise to minus one upon minus one plus nine, यहाँ पे हो जाएगा log mod x plus c. अगर यहाँ पे हम चाहे तो ये दो को आगे लिख सकते इस तरीके से वन अपॉन, अब जो x raise, x raise to minus two था उसे हम एक्स रेस टू प्लस करेंगे, लेकिन वो नीचे लिख देंगे, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ऊपर होगा सिक्स, नीचे हो जाएगा एक्स प्लस यहाँ पे होगा nine into log mod x plus c.
उसके बाद एक एग्जाम्पल है जिसमें हमको फैक्टराइजेशन करना है। तो factorisation x square plus five x plus six का होगा। अगर सिक्स को डिवाइड करें तो टू थ्री ज़ा सिक्स होता है, यानी कि एक फैक्टर होगा एक्स प्लस टू और दूसरा होगा एक्स प्लस थ्री। नीचे से अगर हम एक्स कॉमन निकाल ले तो यहाँ पे बचेगा एक्स प्लस टू। ये कैंसिल होते ही यहाँ पे इतना बचेगा एक्स प्लस थ्री, दोनों के नीचे हम एक एक बार एक्स लिख देते हैं। तो अभी यहाँ पे बचेगा सिर्फ वन और यहाँ पे थ्री कांस्टेंट है तो यहाँ पे बचेगा वन अपॉन एक्स, यानी कि वन का integration होता है एक्स और थ्री का थ्री करके वन अपॉन एक्स का हम कर देंगे log mod x plus c. अब हमारे पास एक सम है जिसमें लिखा है one upon under root one my one plus x, वो कैसे सॉल्व करेंगे? तो सबसे पहले हमें I equal to integration में हम लिखते हैं one upon one plus sine x, इसको हम उसके सस से यानी गुजराती में करनी से मल्टीप्लाई करेंगे, one minus sine x upon one minus sine x equal to यहाँ पे होगा ऊपर वन माइनस साइन एक्स और नीचे हो जाएगा one minus sine square x d x. ये टर्म आगे जाके होगा वन माइनस साइन एक्स और जो नीचे वन माइनस साइन स्क्वायर किया था उसको हम लिखेंगे कॉस स्क्वायर एक्स, यानी ये कहाँ से आया? तो हमारे पास इक्वेशन है sine square x plus cos square x equal to होता है वन। अभी ये जो वन माइनस साइन एक्स है उसको एक बार one upon cos square x लिखेंगे और माइनस दूसरी बार साइन एक्स के नीचे लिखेंगे दो बार cos x into cos x, जो कॉस स्क्वायर था उसको हमने दो बार लिख दिया। तो आगे जाके ये हो जाएगा सेक्स स्क्वायर एक्स माइनस यहाँ पे साइन अपॉन कॉस होता है टेन एक्स और वन अपॉन कॉस होता है sec x x equal to, अब सेक्स स्क्वायर का integration हमें पता है, सेक्स स्क्वायर का integration होता है टेन एक्स माइनस यहाँ पे sec x into tan x का होता है सेक एक्स प्लस सी। अब यहाँ पे हमको एक एग्जांपल दिया है, उसमें लिखा है sine cube x plus cos cube x upon sine square x into cos square x. इसमें भी हम ऐसे ही करेंगे, ये जो साइन क्यूब एक्स है उसके नीचे दो बार इसको ले जाएंगे, यानी कि sine square x into cos square x plus ये जो कॉस क्यूब एक्स है उसके नीचे हम ले जाएंगे sine square x into cos square x equal to, अब यहाँ पे जो साइन है ऊपर साइन की पावर में तीन है नीचे दो है, तो ऊपर एक साइन एक्स बचेगा और जो नीचे कॉस स्क्वायर था उसको हम दो बार लिखते हैं cos x into cos x plus इसी तरह हम यहाँ पे ऊपर एक कॉस एक्स बचेगा और नीचे जो साइन था उसको दो बार लिखेंगे sine x into sine x. अब साइन अपॉन कॉस वो होता है tan x into one upon cos होता है सेक एक्स प्लस इसी तरह यहाँ पे कॉस अपॉन साइन होता है कॉट एक्स और वन अपॉन साइन होता है कोसेक एक्स। अब हमें पता है ये जो tan x into sec x है वो सेक एक्स का इक्वेशन है और ये जो कोटेक एक्स इंटू कोसेक है वो कोसेक एक्स का इक्वेशन है और बाद में लिखेंगे प्लस सी। यहाँ पे कॉस टू एक्स का एक फॉर्मूला है जो है cos square x minus sine square x, ये हमें याद रखना होगा और बाद में लिख देंगे हम cos square x into sine square x. अभी ऐसा एक एग्जाम्पल हमने ऑलरेडी सॉल्व किया है जिसमें हम कॉस स्क्वायर एक्स के नीचे एक बार cos square x into sine square x ले जाएंगे और दूसरी बार ये जो साइन स्क्वायर एक्स है उसके नीचे हम ले जाएंगे cos square x into sine square x. Cos cos cancel होके यहाँ पे हो जाएगा one upon sine square x minus यहाँ पे हो जाएगा one upon cos square x, ये कैंसिल, यहाँ से साइन वाला टर्म कैंसिल, यानी यहाँ पे होगा कॉसेक स्क्वायर एक्स माइनस यहाँ पे होगा सेक स्क्वायर एक्स। अब हमें पता है कॉसेक स्क्वायर एक्स का क्या होता है, इसका होगा माइनस कॉट एक्स माइनस अब यहाँ पे सेक स्क्वायर एक्स का होता है टेन एक्स प्लस सी। उसके बाद यहाँ पे दिया है उसमें भी हम सेम टू सेम प्रोसेस करेंगे, एक बार टू के नीचे कॉस स्क्वायर एक्स नीचे ले जाएंगे और यहाँ पे थ्री साइन एक्स के नीचे ये दो बार लिखेंगे cos x into cos x. अब ये क्या होगा two into sec square x और सेम टू सेम उसी तरह अगर यहाँ पे लिखे तो ये हो जाएगा three tan x into sec x. अब आपको पता है टू कांस्टेंट है तो हम उसको बाहर निकाल लेते हैं, यानी ब्रैकेट में बचेगा सेक स्क्वायर एक्स यहाँ पे भी तीन कांस्टेंट है, उसको बाहर निकाल लेते हैं, ब्रैकेट में होगा sec x into tan x. अब पता है टू सेक्स स्क्वायर एक्स का क्या होगा, tan x plus three sec x into tan x का होता है सेक एक्स, और लास्ट में लिखेंगे सी। ये हमारा फाइनलाइज आंसर है। इसी तरह हम ये वाला सॉल्व करें तो इसमें भी ऐसे ही करेंगे, हम four upon sine square x लिखेंगे और यहाँ पे लिखेंगे three cos x upon sine x into sine x. यहाँ पे क्या होगा, फोर कांस्टेंट है और one upon sine square x का होता है कॉस एक्स स्क्वायर एक्स। यहाँ पे भी हम अगर थ्री को बाहर निकाल ले तो कॉस अपॉन साइन होता है कॉट एक्स और वन अपॉन साइन होता है कोसेक एक्स। अब हमें पता है four into cosec square x किसका है, तो वो है माइनस कॉट एक्स का। इसी तरह यहाँ पे अगर प्लस थ्री लिख दे तो cosec x minus cosec x ये है माइनस कोसेक एक्स का प्लस सी। इसको हम लास्ट में मॉडिफाई करके minus four cot x minus three cosec x plus c ऐसे लिख सकते हैं। दूसरों दोस्तों ऐसी टोटल फाइव मेथड्स हैं जो सॉल्व करके आप integration के फोर्टीन मार्क्स इजीली कवर कर सकते हो। तो इसके अगली मेथड और अगले वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिसमें मैं आपको अगली फोर मेथड सिखा दूंगा।